Hello everyone, welcome to my YouTube channel. जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आप लोगों को topic wise Rukmini current affair करा रही हूँ, जो कि आगामी ग्रुप डी एग्ज़ाम और बाकी जितने भी एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। छोटे छोटे टॉपिक्स हैं और एनालिसिस करने के बाद ही ये टॉपिक आप लोगों को कराए जा रहे हैं। एक बार जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं सो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सो यहाँ पर आज आप करने वाले हैं सैन्य प्रमुख, क्योंकि टॉपिक चल रहा है वर्तमान में कौन क्या है, जो कि महत्वपूर्ण टॉपिक है। चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी कौन है? मनोज मुकुंद नरावने, एम एम नरावने हैं। सैन्य अभियान के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कटियार हैं। थल सेना प्रमुख वर्तमान में उनतीसवें नंबर के बने हैं और हाल ही में बने हैं, तो आपके लिए महत्वपूर्ण है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। वायु सेना प्रमुख कौन है बच्चे? विवेक राम चौधरी, जो कि सत्ताईसवें नंबर के हैं। और थल सेना सह सेना प्रमुख कौन है? बी एस राजू। और भारतीय वायुसेना निरीक्षण एवं सुरक्षा के महानिदेशक एयर मार्शल संजीव कपूर को बनाया गया है। और नौसेना प्रमुख कौन है? आर हरि कुमार, ये पच्चीसवें नंबर के हैं। अभी याद रखना है, क्रम भी नंबर भी ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा जाता है। और नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख कौन है आपसे पूछेगा, सो आपको ध्यान रखना है, आ, वो है उप, उप प्रमुख कौन है नौसेना स्टाफ के? एस एन घोरमड़े हैं। और भारत तिब्बत, भारत तिब्बत सीमा पुलिस की मैं बात करूं आईटीबीपी की, तो इसके महानिदेशक है संजय अरोड़ा जी। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिदेशक पंकज कुमार सिंह हैं। और राष्ट्रीय सुरक्षा guard NSG national security guard के महानिदेशक कौन है? एम ए गणपति, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। और एस एन प्रधान जो है ना, ये नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के महानिदेशक हैं। और राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल की मैं बात करूं, अतुल करवाल महानिदेशक हैं एनडीआरएफ के। वीएस पठानिया भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी के महानिदेशक हैं। और विशेष सुरक्षा समूह एसपीजी के निदेशक कौन है? अरुण कुमार सिन्हा हैं। एंड सशस्त्र सीमा बल की मैं बात करूं, एसएसबी के महानिदेशक एस एल एस एल थाउसेन है। और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की मैं बात करूं सीआरपीएफ की, तो इसके महानिदेशक कुलदीप सिंह हैं। और राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआई के महानिदेशक कौन है? दिनकर गुप्ता है। और नेक्स्ट आप लोगों का केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक शीलवर्धन सिंह हैं। और रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक संजय चंदर हैं। और सीमा सड़क संगठन बीआरओ के महानिदेशक राजीव चौधरी सत्ताईसवें नंबर के हैं। और एक राष्ट्रीय कैडेट कोर बहुत महत्वपूर्ण है, एनसीसी नेशनल कैडेट कोर्प्स के महानिदेशक हाल ही में गुरबीर पाल सिंह बने हैं। तो ये सैन्य प्रमुख वर्तमान में कौन क्या है, इससे आपका क्वेश्चन आता है, तो इसे आप ज़रूर देख करके जाएं।
कल से आप लोगों का कल है सत्रह अगस्त और सत्रह अगस्त जिसका भी एग्ज़ाम है उन सभी बच्चों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। बिल्कुल भी घबराना नहीं है आप लोगों को एग्ज़ाम सेंटर में जा कर के आराम से रिलैक्स होकर के एग्ज़ाम देना है। आपने जितनी मेहनत की है आपको बस माइंड में रखना है और एग्ज़ाम देना है, बाकी कुछ नहीं सोचना है। And all the very best, thank you so much.